नमस्कार, नजर डालेंगे एक और बड़ी खबर पर। अवध में जिसे रॉबिन हुड की छवि मानते हैं, करीब 30 साल से वो सांसद हैं, कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष और कैसरगंज लोकसभा सीट से मौजूदा सांसद बृजभूषण शरण सिंह की पहचान कुछ इसी तरह की है। बीजेपी के टिकट पर लोकसभा सांसद बृजभूषण शरण ने इशारों इशारों में फिर से लोकसभा चुनाव लड़ने का भी ऐलान कर दिया है। बृजभूषण शरण ने एक सार्वजनिक मंच से 29 अप्रैल से अपना चुनावी अभियान शुरू करने की भी बात कही है। बृजभूषण शरण ने कहा कि 27 अप्रैल तक वो टिकट का इंतजार करेंगे, लेकिन 29 से दाबम दाब मचा देंगे। लोकसभा चुनाव 2024 का पहले चरण बीत चुके हैं, जबकि 26 अप्रैल को दूसरे चरण के चुनाव भी चल रहे हैं। इस बीच उत्तर प्रदेश की चर्चित लोकसभा सीट कैसरगंज के लिए अब तक बीजेपी ने कोई उम्मीदवार घोषित नहीं किया है। इस सीट से कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह सांसद हैं। जब इस सीट के लिए मीडिया ने बृजभूषण से बातचीत की तो बीजेपी सांसद ने खुद को कैसरगंज सीट का प्रबल दावेदार बताया। इस दौरान बृजभूषण ने यह भी बताया कि आखिर अब तक बीजेपी ने इस सीट पर अपने पत्ते क्यों नहीं खोले। फिलहाल बीजेपी ने कैसरगंज का टिकट अभी तक फाइनल नहीं किया है। दरअसल महिला पहलवानों के शोषण के आरोप लगने के बाद से उनके टिकट पर खतरा मंडराने लगा था। हालांकि पार्टी ने कभी भी बृजभूषण का साथ नहीं छोड़ा। मामला फिलहाल कोर्ट में चल रहा है, जिस पर सुनवाई भी चल रही है और कोई फैसला अभी तक नहीं आ पाया। हालांकि किसी तरह के विवाद से बचने के लिए बीजेपी ने फिलहाल टिकट होल्ड कर रखा है। टिकट में देरी होने की वजह कयासों का बाजार गर्म है। हालांकि बृजभूषण शरण सिंह के बॉडी लैंग्वेज से ऐसा लगता है कि उन्होंने चुनाव लड़ने की तैयारी कर रखी है। देवीपाटन मंडल में उनके सियासी रसूख का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि टिकट के ऐलान से पहले बृजभूषण शरण सिंह ने अपनी चुनावी अभियान का ब्लूप्रिंट तैयार कर रखा है। राजनीतिक पंडितों का कहना है कि अगर बृजभूषण शरण सिंह चुनाव लड़ने पर अड़ जाएं तो दूसरे दल भी उन्हें लोकसभा टिकट का ऑफर कर सकते हैं। इसी रणनीति के तहत एसपी और बीएसपी ने अभी तक अपना उम्मीदवार घोषित नहीं किया है। इस सियासी दबदबे के दम पर बृजभूषण शरण सिंह चुनावी मैदान में उतरने के लिए दम भर रहे हैं। यूपी की हॉट सीट में से यह एक सीट कैसरगंज मानी जाती है।
दरअसल कैसरगंज लोकसभा सीट यूपी की हॉट सीटों में से एक है। बीजेपी नेता और सांसद बृजभूषण शरण सिंह ने इस इलाके के बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ एक बैठक की और उसके बाद मीडिया के इस सवाल कि बीजेपी ने अभी तक इस सीट पर उम्मीदवारी का ऐलान क्यों नहीं किया का जवाब देते हुए बताया कि अभी तक विपक्ष ने भी तो इस सीट से किसी को प्रत्याशी का ऐलान नहीं किया है। इस वजह से बीजेपी ने भी कैसरगंज सीट से अपने पत्ते नहीं खोले हैं। इस समय कैसरगंज लोकसभा सीट पूरी तरह से देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बन गई है। इसकी चर्चा इंटरनेशनल स्तर पर भी होने लगी है और एक समय ऐसा भी था जब इस सीट के बारे में देश में किसी को भी नहीं पता था कि बीजेपी सांसद ने इस मामले में बृजभूषण शरण सिंह ने यह भी कहा कि यह सीट तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पास है। अगर मोदी जी इस सीट पर चुनाव से एक घंटे पहले भी उम्मीदवार का ऐलान कर देंगे तो भी इस सीट से लड़ने वाला जीत कर ही आएगा। तो देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। नमस्कार।